नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। तो देखिए दोस्तों, बात करेंगे आज हम indiabulls housing finance की। जी हाँ दोस्तों, इसमें लास्ट वर्किंग डे को भी अराउंड हमें 11 टू 12 परसेंट तक की तेज़ी देखने को मिली थी। आज अगेन हमें जो है स्टॉक में अच्छी खासी रैली देखने को मिल गई, अराउंड 3.84 परसेंट की तेज़ी आज भी देखने को मिली है। अब इसके पीछे का रीज़न क्या है, जो मेन इसके पीछे का रीज़न है वो काफ़ी एक बड़ी न्यूज़ है, जिसके कारण ही आपको जो है स्टॉक में एक अच्छी खासी रैली देखने को मिल रही है। अब वो न्यूज़ क्या है उसके ऊपर भी चलेंगे, लेकिन अगर मैं बात करता हूँ पिछले पाँच दिन की, तो आप देख सकते हैं कि एक अच्छी रैली स्टॉक में दिखी है, फिफ्टीन परसेंट तक की तेज़ी भी स्टॉक ने दिखाई है। रही बात लास्ट वन मंथ की, देखिए टेन परसेंट की तेज़ी है और सिक्स मंथ की बात करें तो एटीन परसेंट तक की तेज़ी यहाँ पे भी देखी गई है। और पिछले लास्ट ईयर की बात करें तो थर्टी सेवन परसेंट तक की गिरावट स्टॉक में जरूर देखने को मिली है, क्योंकि पिछला लास्ट ईयर जहाँ पे कंपनी की अगर देखें तो काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशंस वाला था, काफ़ी चीज़ें जो है कंपनी के साथ बीती हैं, प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग बाहर निकाली है, उसके अलावा वो भी काफ़ी चीज़ें हैं जो कंपनी की अच्छी नहीं रही हैं, जिसके कारण गिरावट हुई है। लेकिन बट अगेन अब स्टॉक में जो है स्टॉक जो अपनी पिछली जो लय है उसको पकड़ता हुआ नज़र आपको देखने को मिलेगा। तो वो डायरेक्ट सीधा बात करेंगे उस न्यूज़ के ऊपर कि वो न्यूज़ आपके पास क्या है। तो देखिए आप देख सकते हैं जो न्यूज़ है वो है कि indiabulls housing finance to raise up the one thousand crore by N C Ds. तो देखिए यहाँ पे कंपनी जो है फंड रेज करने वाली है कि काफ़ी बड़ी न्यूज़ है। और जो इसका इशू है वो ओपन हो जाएगा दिसंबर वन को, जो क्लोज होगा दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू को। तो देखिए अगर मैं थोड़ा सा डिटेल में कवर करूँ तो आप देख सकते हैं indiabulls housing finance is planning to raise up to around one thousand crore through a public issue of secured redeemable non convertible N C Ds द्वारा जो है कंपनी यहाँ पे वन थाउजेंड करोड़ का जो है फंड रेज कर रही है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। The coupon rate of N C D of one thousand face value will be eight hundred eight point five seven to nine eighty percent range depending upon the tender, frequency of interest payments and the category of investor according to the housing finance company. तो देखिए यहाँ से जो मेन बड़ी बात निकल के आई है वो हमारे पास है कि कंपनी अराउंड वन थाउजेंड करोड़ का जो हमारे पास है करने वाली है फंड रेज, जिसमें उसका एनसीडी इशू कितना है वन हंड्रेड करोड़ का, साथ ही जो उनका रिटेन ओवर सब्सक्रिप्शन आप है वो नाइन हंड्रेड करोड़ का। तो टोटल हमारे पास जो इसका होने वाला है फंड रेज वो अराउंड वन थाउजेंड करोड़ का कंपनी फंड रेज कर रही है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बड़ी बात है। अगर आप भी indiabulls housing finance के इन्वेस्टर हैं तो आपके लिए भी एक बड़ी न्यूज़ है, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बड़ी न्यूज़ है। आपका जो अमाउंट है वो काफ़ी जल्दी से और तेज़ी से बढ़ने वाला है, क्योंकि अब जस्ट वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर जाने वाला। आप सभी को मालूम है लास्ट टाइम जब ऐसी न्यूज़ निकल के आई थी, जब कंपनी फंड रेज करती थी, डेफिनेटली एक अच्छा जंप आपको देखने को मिलता था और वैसा ही कुछ अभी भी आपको देखने को मिलेगा। जिस स्टॉक आपको फिर से उसी जो जिस पैटर्न पे पहले चलता था एक बार फिर से उसी लाइन पे जाते हुए देखने को मिलेगा और अच्छी खासे रिटर्न्स जो है ये स्टॉक आपको देगा। तो अगर आप इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट के बारे में सोच रहे हैं तो आप एक मिनिमम अमाउंट इसमें इन्वेस्टमेंट करके आगे बढ़ सकते हैं, एक अच्छा ऑप्शन आपके लिए जरूर होगा। रही बात इसके कोई क्वेश्चंस की, तो देखिए आप एक बार खुद एनालिसिस कीजिएगा, उसके बाद भी आपको कोई भी यहाँ से क्वेरी निकल के आती है या कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और आपने आप अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमें जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। धन्यवाद।